हेलो दोस्तों आपके अपने चैनल किर्केट ग्यान पर आप सभी दोस्तों का एक बार फिर दिल से स्वागत है दोस्तों आपने विश्व कर्केट में एक से बढ़कर एक बहतरीन बल्लेबाच देखे होंगे जो कर्केट के तीनों फॉर्मेट में शानदार खेल दिखाते हैं लेकिन दोस्तों विश्व कर्केट में कुछ बल्लेबाच ऐसे भी हैं जो टेस्ट और वंडे में तो नमबर एक की पोजिशन हासिल कर पाए हैं लेकिन अंतरराश्ट्रिय T20 कर्केट में कभी भी नमबर एक नहीं बन पाए दोस्तों इसी को देखते हुए आज हम मेरी इस वीडियो के जरिये बात करेंगे विश्व कर्केट के उन टॉप तीन बल्लेबाचों के बारे में जो टेस्ट, वन डे और अंतरराश्ट्रिय T20 कर्केट को मिला कर तीनों फॉर्मेट में नमबर एक की रेंकिंग हासिल कर चुके हैं दोस्तों इन तीन बल्लेबाचों के अलावा कोई चोथा बल्लेबाच ऐसा नहीं है जिसने ICC के तीनों फॉर्मेट में नमबर एक की रेंकिंग हासिल की हो आईए दोस्तों जानते हैं कि कौन से हैं यह टॉप तीन बल्लेबाच दोस्तों इस लिस्ट में तीसरे नमबर पर आते हैं उस्ट्रेलियाई टीम के बाएं हाथ के सबसे शानदार ओपनर बल्लेबाच मैथ्यू हेडन दोस्तों अगर बात की जाए मैथ्यू हेडन के बारे में तो यह बल्लेबाच टेस्ट वंडे ओटी ट्वंटी में चालिस शतक लगा कर तीनों फॉर्मेट में नमबर एक की रेंकिंग हासिल कर चुका है दोस्तों इस लिस्ट में दूसरे नमबर पर आते हैं उस्ट्रेलियाई टीम के सबसे सफल कप्तानों में से एक दाएं हाथ के सबसे शांदर बल्लेबाच रिकी पॉंटिंग दोस्तों अगर बात की जाए रिकी पॉंटिंग के बारे में तो यह बल्लेबाच टेस्ट वंडे और अंतररास्तरी टीटवंटी किर्केट को मिला कर 71 शतक लगा चुका है 71 शतक लगाने के साथ ही यह बल्लेबाच तीनों फॉर्मेट में नमबर एक की रिकी रिकी पॉंटिंग हासिल कर चुका है दोस्तों इस लिस्ट में सबसे उपर पहले नमबर पर आते हैं भारतिय टीम के तीनों फॉर्मेट के कप्तान विराट कोली दोस्तों अगर बात की जाए विराट कोली के बारे में तो यह बल्लेबाच टेस्ट वंडे और अंतराश्टी टीटवंटी क्रिकेट में 70 शतक लगा कर तीनों फॉर्मेट में नमबर एक की रिकी रिकींग हासिल कर चुका है दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताएं क्या आने वाले समय में भारती टीम के हिटमेन रोईत शर्मा का नाम भी इस लिस्ट में शामिल हो सकता है प्लीज दोस्तों कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती राए जरूर दें